असल में इंसान के दिमाव में ट्यूनिंग होती है जाहर है गला तो एक टूल है जो कि उस ट्यूनिंग को ब्रडूस कर देगा तो हमें अपने दिमाव की ट्यूनिंग के लिए बड़ी मज़दार एक्सिसाइज है जो के क्रोमेटिक्स में चली जाएगी जैसे ला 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 इसकी प्रैक्टिस जरूर करें ये एक बहुत ही मज़दार एक्सिसाइज है जो के दिमाग को एक ला-ला-ला-ला-ला-ला यह कैसे जा रहा होगा इसके लिए पहले शुरू ऐसे करें ला-ला-ला-ला-Лा-ला उसके बाद सिर्फ टोपट पकड़ेंगे ला-ला-ला-ला-ü इस तरह चड़ते जाएं आदे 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 सुर जहां तक जा सकते हैं इसीली और और प्रैक्टिस के लिए ये भी जहन में रखेंगे कि बहुत जादा प्रैक्टिस भी गले के लिए ठीक नहीं होती एक सेशन में 20-25 मिनिट आदा घंटा इस से जादा प्रैक्टिस में तो एड़ाइस नहीं करता इसको अलग-अलग वक्तों में दिन भर में अलग-अलग टाइम में कुछ प्रैक्टिस करने चाहिए लेकिन मेरा ख्याल है एक टाइम पर बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करना गले के लिए या लंग्स के लिए ठीक नहीं होता आवास के लिए भी मेरा रजाती तेजर्बा ये रहा है नेक्स्ट बड़ी मज़दार चीज हो गई है अब टेक्नोलोजी इतनी जबरदस हो गई है हमें फॉरन फॉरन रिजर्ट्स मिल जाते हैं ये जो भी एक्साइजस पर आप करें इनको रिकॉर्ड कर लें रिकॉर्ड करें अपने मुबाइल पर और सुने चुक्कि करी दफ़ा गाने में आदमी जब सुन रहाता है अपने आवास वो कुछ और रिजर्ट दे सकती है और अगर कभी आप उसको जब सुनेंगे रिकॉर्ड करके तो आपको शायद लगे यह कुछ अलग हो रहा है तो इसलिए अपनी रिकॉर्डिंग को हमेशा सुने हमेशा जो भी प्रैक्टिस करते हैं उसको रिकॉर्ड कर लिया करें और सुना करें ये भी एक प्रैक्टिस ह जो के बहुत important है next video हम इसी की यह जो exercises हमने की है इसके हम कुछ थोड़ी advance forms आपको बताएंगे जो के major scale से इलावा होगी होगी इसी में लेकिन थोड़ी advance होगी और third videos का खासा advance होने वाला है stay tuned